डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग class 10th के लिए सब्जेक्ट मैथमेटिक्स को पढ़ना। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग मैथमेटिक्स में अभी एक्सरसाइज 9.1 के क्वेश्चंस को सॉल्यूशन कर रहे हैं, जो त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, ये चैप्टर का नाम है जिसको हाइट एंड डिस्टेंस बोला जाता है, ऊंचाई और दूरी। तो एक्सरसाइज 9.1 में जो क्वेश्चन नंबर हम लोग पिछले क्लास में डिस्कस किए थे वो क्वेश्चन नंबर 8 तक के डिस्कस किए थे। आइए चलते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 से। क्वेश्चन नंबर 9 पर ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक मीनार के पाद बिंदु से एक भवन के शिखर का उन्नयन कोण, यानी कि एक मीनार है और एक भवन है, पक्का बात, यानी कि एक मीनार है और एक भवन है, दोनों को अगर हम फिगर बनाया जाए, सबसे पहले इम्पोर्टेंट इस चैप्टर में वही है कि आप पहले धरती बना लीजिए, ये हमारा प-, पृथ्वी है, धरती है। अब इसमें क्या बोल रहे हैं कि एक मीनार है और एक भवन है, तो मीनार और भवन में आपको पता होना चाहिए कि कौन बड़ा होता है एक्चुअली। तो मीनार बड़ा होता है, आप अपने से समझिए, मीनार, चार मीनार, या फिर मीनार का मतलब बहुत पतला सा जाता है, स्तंभ जैसा, तो ये मीनार है और हम लोग मान लीजिए कि भूमि पर भी स्थित है भवन, ठीक है। तो भवन पे मीनार भी है और, अ, सॉरी पृथ्वी पर मीनार भी है और पृथ्वी पे भवन भी है। देखिए अगर हमसे पूछ-, बोलेगा कि भवन का पाद बिंदु, तो भवन का पाद बिंदु यहाँ है, भवन का शिखर, तो भवन का शिखर ऊपर है, मीनार का पाद बिंदु नीचे है, मीनार का शिखर ऊपर है, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक मीनार के पाद बिंदु से, मीनार के पाद बिंदु से भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। देख लीजिए, ये भवन है और ये मीनार का पाद बिंदु है, भवन के शिखर का उन्नयन कोण, कैसे क्वेश्चन हमको पता चला, तो मीनार के पाद बिंदु, ठीक है, और भवन का शिखर का उन्नयन कोण हमको दिया हुआ है क्वेश्चन में 30 डिग्री, तो ये बना लिए हम लोग 30 डिग्री। और, और भवन के पाद बिंदु से, भवन का इस बार पाद बिंदु बोल रहे हैं और मीनार का शिखर बोल रहे हैं, 60 डिग्री है, यानी भवन का पाद बिंदु नीचे और मीनार का शिखर ऊपर, और इसका उन्नयन कोण बोला जा रहा है हम लोगों को कितना, 60 डिग्री, ये हम लोगों को 60 डिग्री है। तब बोला जा रहा है आगे उन्नयन कोण 60 डिग्री, यदि मीनार 50 मीटर ऊंची है तो भवन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यानी कि इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, मीनार का ऊंचाई, यानी कि मीनार यहाँ से हम लोगों को 50 मीटर ऊंचा है, तो फिर हमें बोला जा रहा है कि आप भवन का ऊंचाई जो है ज्ञात कीजिए कि भवन का हाइट कितना होगा, पक्का। चलो अब हमको यहाँ पे दिमाग लगाना है दोस्तों कि आखिर कैसे हम निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले एक ट्रायंगल नाम दे दीजिए ए बी सी और डी। आप सबसे पहले त्रिभुज ए बी सी में चलिए। ए बी सी में चलने का फ़ायदा है कि ए बी सी में आपको थीटा दिया है और थीटा के सामने आपको 50 मीटर पता है, तो ये वाला वैल्यू भी आपको पता हो जाएगा कि बी से सी तक की दूरी कितना है। तो आप चलिए ट्रायंगल ए बी सी में, ए बी सी में आप देख पा रहे होंगे ए बी सी में थीटा कितना है, 60 डिग्री, तो थीटा हो गया 60 डिग्री। और थीटा जिधर रहता है उसके सामने वाला को पी कहते हैं, तो पी का वैल्यू हो गया हम लोगों को 50 मीटर, क्योंकि इसके सामने ना है पूरा ए बी। यहाँ से आप क्या निकालेंगे, बी, ठीक है। अच्छा, बी निकालेंगे मतलब नीचे वाला का बी सी निकलेगा, पक्की बात। चलिए तो अब यहाँ पे आप लगा लीजिए टेन थीटा का फॉर्मूला होता है पी बटा में बी, और टेन थीटा बोले तो 60 डिग्री, और पी का वैल्यू 50 और बटा में बी। अच्छा, टेन साठ का वैल्यू आपको पता होगा, हम आपको याद करवाए थे कि रूट थ्री होता है, तो रूट थ्री को रूट थ्री बटा एक लिख सकते हैं और पचास बटा में बी। और तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो पता चलेगा कि रूट थ्री बी बराबर कौन सी, पचास, इसलिए बी बराबर कितना होगा, पचास बटा में रूट थ्री। अच्छा, हमको तो भाई पता चल गया कि बी, बी मतलब का, बी मतलब बी सी, क्योंकि नीचे ही ना आधार है पचास बटा रूट थ्री। तो यहाँ से हमको पता चल गया कि पचास बटा क्या है, रूट थ्री है। चलो अब हमको क्या करना है, भवन की ऊंचाई निकालना है। तो भवन की ऊंचाई निकालना है तो अब हम चलेंगे बी डी सी में, क्योंकि बी डी सी के लिए हमको थीटा पता है तीस डिग्री, ठीक है, और इसके लिए हमें पता है नीचे वाला पचास रूट थ्री, तो भवन का ऊंचाई निकालना है। तो अब लिखिएगा, अब त्रिभुज कौन सा में चलेंगे, बी डी सी में। तो बी डी सी में आप चलिएगा तो आपको थीटा कितना नजर आ रहा है, तीस डिग्री, लेकिन तीस डिग्री के सामने वाला होता है पी, नहीं थीटा जहाँ कहीं भी होता है उसके सामने वाला को बोलते हैं पी। तो यहाँ भवन की ऊंचाई निकालना है और वही हम लोगों को बोले तो पी निकालना है, जबकि बी का वैल्यू तो नीचे दिया है, ये तो हो जाएगा कर्ण ना, बी डी को कर्ण बोलेंगे, लेकिन बी सी जो है आधार है और आधार का वैल्यू पचास बटा में रूट तीन है। तो यहाँ पे फार्मूला लगाइएगा टेन थीटा बराबर पी बटा में बी, थीटा का वैल्यू कितना तीस डिग्री, तो टेन, टेन तीस डिग्री बराबर पी और बटा में बी, बी कितना पचास बटा रूट थ्री, ठीक है। अच्छा, रूट थ्री नीचे वाला ऊपर जाएगा और टेन तीस का वैल्यू कितना होता है, वन बटा रूट थ्री, और रूट थ्री ऊपर जाएगा तो रूट थ्री पी बटा में पचास, और तिरछा तिरछी गुना करके आप पी का वैल्यू निकाल लीजिएगा, यही हो जाएगा हम लोगों का आंसर। तो I hope आप समझ पाए होंगे कि बहुत इजी वे में। देखिए 9.1 एक्सरसाइज पूरा का पूरा हम लोगों को फिगर वाली ड्रॉ पे है। अपने अगर फिगर को ड्रॉ कर लिया तो आपको पता चल जाएगा कि क्या-क्या दिया है और हमें क्या पूछा जा रहा है, और जो पूछा जा रहा है उससे हम लोग कैसे लिंक करेंगे, आखिर कौन सबसे पहले क्या निकालेंगे। तो जो दिया हुआ चीज़ रहता है उसी से ना फिर हम लोग कुछ निकालते हैं, और फिर उस जो निकालते हैं उससे हम लोगों को जो वैल्यू निकालना वो पता चलता है। तो कुल मिलाकर इस एक्सरसाइज में figure that is the most important. उसके बाद आपको रिलेशन समझ में आना चाहिए कि किसमें किसमें चलेंगे तो क्या निकालना है, और फिर किस त्रिभुज में चलेंगे तो हमको भवन की ऊंचाई निकलेगा। यानी कि आपको इस एक्सरसाइज में आपको बार-बार प्रैक्टिस करने का ज़रूरत है। आप क्वेश्चन पढ़िए और फिगर खुद से बनाने का ट्राई कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको बस छोड़े हुए हैं, पी का वैल्यू निकालना है और कैसे निकाल पाएंगे आप खुद से निकालेंगे और राइट आंसर मैच करके हमें ज़रूर सेंड करेंगे। फिलहाल हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन नंबर टेन पे। तो टेन नंबर क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिखा रहा है, देखते हैं क्या बोला जा रहा है। Ten number question, ten number question यहाँ पे दिखाया है, एक 80 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई वाले दो खंभे लगे हुए हैं। देख लो, आप कभी भी फिगर ड्रॉ करना है ना, एक बार पढ़कर पूरा सवाल को आप फिगर नहीं समझ सकते हैं, इसलिए एक एक सेंटेंस को पढ़िए, एक वाक्य को पढ़िए और फिर उसका फिगर बनाइए। बोल रहा है कि 80 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई वाले दो खंभा लगा हुआ है। सबसे पहले कोई भी खंभा गड़ेगा, कोई भी सड़क होगा, कहाँ पर होगा? हवा में तो होगा नहीं। आप पहले धरती बनाइए, ये हम लोगों को पृथ्वी है, ठीक है। अब इस पृथ्वी पे बोल रहा है कि सड़क है, क्या है भाई? सड़क। और सड़क जो है कितना चौड़ी है, तो मान लीजिए कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हम लोगों को सड़क है। ये है क्या? ये हम लोगों को सड़क है। अब पक्की सड़क बोलो, कच्ची सड़क बोलो, ये हम लोगों को सड़क है और इसका चौड़ाई जो है 80 मीटर है, ध्यान रहेगा यहाँ पे और यहाँ पे। फिर क्या बोला कि ये जो सड़क है, इस सड़क के दोनों ओर खंभा लगा है विपरीत दिशा में। दोनों ओर का मतलब एगो खंभा यहाँ रहेगा तो दूसरा उसके उस साइड में रहेगा, दूसरे रोड के दूसरे साइड रहेगा, और दोनों खंभा जो है समान लंबाई का है। ये वाला खंभा हो गया, और एगो ये खंभा हो गया। सवाल को समझेंगे, बोल रहे कि दोनों समान लंबाई का खंभा है, मतलब ये वाला खंभा और ये वाला खंभा दोनों क्या है, समान लंबाई का है, और दोनों कहाँ कहाँ खड़ा है, तो एगो रोड के इस साइड में है और रोड के दूसरे साइड में है, माने विपरीत दिशा में है। ठीक है, चलो फिर से हम समझ लेते हैं। एक 80 मीटर चौड़ी सड़क, सड़क के बारे में बोल दिया 80 मीटर चौड़ा, दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई वाला, देखिए समान वाला दो खंभे लगे हुए हैं। इन दोनों खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री और 30 डिग्री है। देखिए बोल रहे हैं क्या कि सड़क के बीच में कोई बिंदु लीजिए, हम मान लिए हैं कि सड़क के बीच में बिंदु ई है, और इसमें बोल रहा है कि एगो खंभा का शिखर कोण, शिखर बिंदु से उन्नयन कोण 30 डिग्री है, सॉरी 60 डिग्री है, और इसी बिंदु से दूसरा खंभा का शिखर जो है 30 डिग्री है। कौन सी बोला समझ में आया सवाल? सवाल को फिर से समझो। सबसे पहले बोला कि एक रोड है भैया 80 मीटर चौड़ा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब सड़क के दोनों किनारों पर समान लंबाई वाला खंभा लगा हुआ है, यानी कि 8 मीटर का खंभा है तो यह 8 मीटर का होगा, है ना, यानी कि दोनों खंभा जो है बराबर है, ठीक है, और विपरीत दिशा में है, माने आमने सामने है। अच्छा, फिर कौन चीज बोल रहा है कि सड़क के बीच में कोई भी बिंदु लीजिए। अब बीच में कहा, कहने का मतलब ये नहीं है कि बीचों बीच, देखो बीचों बीच का मतलब कौन सी होता है कि एक लाइन जैसे कि यहाँ से यहाँ है, अब हम बोलेंगे कि इस ए बिंदु और बी बिंदु के बीच में कोई सी है, ठीक है, तो बीच में आप यहाँ पे भी सी डाल सकते हैं, यहाँ पे भी सी डाल सकते हैं। सिर्फ बीच में का मतलब ये हुआ कि दोनों के बीच में आप कहीं भी डाल सकते हैं। लेकिन अगर सवाल ये हिंदी, ये सब हिंदी भाषा है, इसको पकड़ना चाहिए। अगर ये बोलेगा कि सी जो है ए और बी के बीचों बीच है, तब जाके हमको समझ में आना चाहिए कि अच्छा एकदम से बीचे में होना चाहिए सी को, ना एने होना चाहिए तनिषा, न तनिषा इधर होना चाहिए। समझ में आ रहा है? यानी कि यहाँ पे जो है बोला जा रहा है कि सड़क के बीच में कोई बिंदु है, तो बीच में का मतलब कभी भी आपको ये समझना नहीं है कि ई वाला और ई वाला भी बराबर होगा, ऐसा नहीं है। समझ रहे हैं ना आप? हमको सिर्फ बोल रहा है कि बीच में, तो बीच में मान लिया जाए कि पी है, अरे कुछ नाम दे दीजिए यहाँ पे। अब ये बीच में का मतलब ये नहीं समझना है कि बीचों बीच है, सड़क के बीचों बीच है, ऐसा नहीं है।
अगर बीचों बीच बोलता तब एकदम बीच में रहता, और सिर्फ बोला बीच में तो बीच में आप यहाँ भी ले सकते हैं पी, यहाँ भी, यहाँ भी, कहाँ भी, और कहीं भी बिंदु लेना है बीच में लेना है लेकिन, ठीक है, इसके इसके बीच में। तो अगर ले लिए तो पहला वाला शिखर, खंभा का जो शिखर है उससे 60 डिग्री और दूसरा वाला शिखर से 30 डिग्री का उन्नयन कोण बनाता है। ये यहाँ पे लिखा है कि उन्नयन कोण क्रमशः 60 डिग्री और 30 डिग्री है, तो खंभों की ऊंचाई और खंभों से बिंदु की दूरी ज्ञात कीजिए। यानी कि देखो खंभा का ऊंचाई निकालना है, मतलब कि इसका वैल्यू निकालना है। खंभा का ऊंचाई तो यही ना हुआ, खंभा गाड़ा हुआ था तो अच्छा ई निकल जाएगा उतना ही ना ई भी होगा। फिर बोल रहा है कि जो बिंदु है वो खंभा से दूरी निकालिए, माने ई वाला दूरी और ई वाला दूरी निकालना है। समझ में आ रहा है? चलो सबसे पहले तुम समझो कि सबका नाम दे दो, ए बी, ये पी है, ये है, इसको नाम दे दो सी, इसको नाम दे दो डी। और सवाल में यहाँ से हमको पता चल रहा है, यहाँ चित्र से, कि ए बी का जो वैल्यू है ना भाई, ए बी का यानी कि खंभा का ऊंचाई ना ए बी है, उस सी डी के बिल्कुल बराबर है। कहाँ से? तो प्रश्न से। ये हमको कहाँ से पता चल रहा है? प्रश्न में ऐसा लिखा है कि ए बी का जो ऊंचाई है उस सी डी के ऊंचाई के बराबर है। बराबर कर लिए। अब क्या करना है, बारी बारी से दो गो त्रिभुज में चलना है। अच्छा एक चीज आओ कि अगर पूरा यहाँ से यहाँ तक 80 है तो अगर हम यहाँ से यहाँ तक अगर x माने, बीपी को अगर हम x माने तो E कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 80 माइनस एक्स, पीडी का मान हो जाएगा 80 माइनस एक्स, क्योंकि पूरा था 80 सेंट 80 मीटर, लेकिन हम बीपी को मान लिए एक्स, ठीक है, तो ये पीडी कितना हो जाएगा, तो 80 माइनस एक्स। चलिए सबसे पहला बात, आप त्रिभुज ए बी पी में चलिए, त्रिभुज ए बी पी में, तो ए बी पी में कुछ कुछ दिया है, तो थीटा, थीटा कितना, थीटा है 60 डिग्री, और पी कितना है, पी तो इसके सामने ना पी होता है, तो पी मने ए बी, ठीक है, और बी कितना, बेस, तो बेस को हम एक्स मान लिए हैं, तो एक्स मान लिए। अब tan थीटा बराबर फार्मूला होता है पी बटा में बी, तो थीटा कितना 60 डिग्री, पी कितना तो ए बी, बी कितना तो एक्स। अब हम यहाँ tan 60 का वैल्यू लिखा सकते हैं रूट थ्री बटा में एक, ए बी बटा में एक्स, ठीक है। अब इसके बाद हम तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो ए बी को एक से गुना करेंगे तो ए बी बराबर एक्स को रूट थ्री से गुना करेंगे तो रूट थ्री एक्स, ठीक है।
रूट थ्री को एक्स। फिर क्या करेंगे हम लोग, फिर से दूसरा वाला त्रिभुज में चलिए, सी पी डी में, त्रिभुज सी पी डी में, ठीक है। तो सी पी डी में अगर चलेंगे तो थीटा कितना है भाई, तीस डिग्री, ठीक है। और तीस डिग्री के सामने वाला को ना पी कहते हैं, तो यहाँ पी कौन सी है, सी डी, पी का वैल्यू सी डी है। अच्छा, उसके बाद बात करें तो नीचे बेस कौन सी है, आधार, तो बेस है अस्सी माइनस में एक्स, ठीक है, अस्सी माइनस में एक्स। अब यहाँ से फिर से तुम फार्मूला लगा सकते हो टेन थीटा बराबर पी बटा में बी, और टेन थीटा बोले तो टेन तीस डिग्री, और पी का वैल्यू कौन सी, सी डी बटे में बी कितना है, अस्सी माइनस में एक्स, और टेन तीस का वैल्यू कितना होता है, वन बटे में रूट थ्री, और सी डी का सी डी, अस्सी माइनस एक्स का अस्सी माइनस एक्स। अब अब हम लोग यहाँ से निकालेंगे सी डी का मान, तो रूट थ्री को सी डी से गुना करेंगे तो रूट थ्री सी डी होगा ना, और अस्सी माइनस एक्स को एक से गुना करेंगे तो अस्सी माइनस एक्स, इसलिए सी डी का मान कौन सी हुआ, तो अस्सी माइनस एक्स बटा में कौन सी, रूट थ्री। अब हमको यहाँ सी डी का मान आ गया और ए बी का मान आ गया, ए बी का मान कितना आया, root three x, C D का मान कितना आया, अस्सी माइनस एक्स। तो करना क्या यहाँ से कि प्रश्न से हमको प्रश्न से पता है कि ए बी का मान सी डी के बराबर है, तो ए बी का मान कितना आया है, तो ए बी का मान एक्चुअली आ चुका है हम लोगों को रूट थ्री में एक्स, रूट थ्री में एक्स, और सी डी का मान आया है अस्सी माइनस एक्स बटा में रूट थ्री। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स का मान निकाल लेंगे। तो एक्चुअली होगा क्या, रूट थ्री एक्स को रूट थ्री से गुना करेंगे तो थ्री एक्स होगा इज इक्वल टू अस्सी माइनस में एक्स, ये माइनस एक्स है, इधर आएगा तो हो जाएगा फोर एक्स, फोर एक्स बराबर अस्सी, एक्स बराबर हो जाएगा अस्सी बटे में चार यानी कि बीस। तो एक्स का मान हम बीस आ गया, तो एक्स हम किसको माने थे, तो एक्स माने थे बीपी को, यानी कि हमको तो ये भी तो निकालना था ना कि बिंदु जो माने थे वो खंभा से कितना कितना दूर पे है। तो एगो हो गया एक्स, एगो हो गया अस्सी माइनस एक्स। तो एक्चुअली हम लोग करेंगे क्या, एक्स का वैल्यू आ गया, इसलिए हमको पता चल गया कि बीपी बराबर बीस मीटर आंसर, और एगो हमको पीडी चाहिए, तो पीडी कौन सी है, तो 80 माइनस में एक्स, तो 80 में से एक्स का वैल्यू 20 है, तो एगो आ गया 60 मीटर आंसर। लेकिन अब खंभा का ऊंचाई निकालना है नहीं, तो खंभा का ऊंचाई ए बी बोलिए चाहे तो सी डी बोलिए, तो हम ए बी निकालेंगे, खंभा का ऊंचाई भी निकालना है, तो ए बी बराबर कौन सी है, रूट थ्री एक्स, तो खंभा का ऊंचाई ए बी बराबर बीस root sorry root three into x, तो रूट थ्री तो रूट थ्री रहेगा और एक्स का मान आया है बीस, इसलिए हम इसको बीस रूट थ्री मीटर कह सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये हम लोगों को आंसर हो गया। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आज हम क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन को डिस्कस किए, अगले दिन हम क्वेश्चन नंबर इलेवन से डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।